Hello friends, welcome to 24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर आपके जारी की गई है एसएससी में। ये फ्रेंड्स आपके यहाँ पर है जूनियर इंजीनियर पोस्ट के लिए इसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे मोबाइल से अप्लाई कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। और इस वैकेंसी या नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की न्यू वेबसाइट पर या फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे जॉबरास्ता डॉट कॉम पर, वहां पर आपको देखने को मिल जाएगी। बात करेंगे यहाँ पर मोबाइल से आप कैसे आवेदन कर सकते हैं इसके बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए लॉगिन या रजिस्टर का ऑप्शन मिलता है। अगर आप पहले से रजिस्टर हैं तो डायरेक्टली आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो रजिस्टर नाउ वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद इंस्ट्रक्शंस को पढ़ने के बाद यहाँ से कंटिन्यू टैब पर क्लिक कर देंगे रजिस्ट्रेशन करने के लिए। सबसे पहले अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप नो करके यहाँ से कोई भी टाइप ऑफ आईडी प्रूफ आप सेलेक्ट कर सकते हैं और उस आईडी का नंबर आपको देना होगा। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप यहाँ पर यस करेंगे, आपके 12 डिजिट का आधार कार्ड नंबर आप प्रोवाइड करेंगे। इसके बाद है नेम सेक्शन, तो आपको फ्रेंड्स आपका जो नाम है पूरा नाम आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो नाम है वो आप आपके टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग एंटर करेंगे और नाम एंटर करने के बाद आपको फ्रेंड्स इस नाम को आपको दोबारा से यहाँ पर वेरीफाई भी करना होगा। तो फ्रेंड्स आपका नाम आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर एंटर कर देंगे। नाम एंटर करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है फ्रेंड्स आपके यहाँ पर आपने कभी अपना नाम चेंज किया है तो आप यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद जेंडर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपका नेक्स्ट ऑप्शन है DOB means date of birth का। तो आपके सामने देखिए कुछ इस तरह का कैलेंडर ओपन हो जाता है। आपको फ्रेंड्स आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो डेट ऑफ बर्थ है वो सिर्फ मैं सैंपल के तौर पर यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ। आपको जो भी आपकी एक्चुअल डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। ऐसे ही आप डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर वेरीफाई कर लेंगे। इसके बाद friends next option father name का है, तो आपको फादर नेम यहाँ पर देना होगा। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको इस नाम को यहाँ पर देखिए फादर नेम को आपको वेरीफाई यहाँ पर करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये नेम की एंट्री आपको यहाँ पर करने के बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है आपके मदर नेम का। तो आपको फ्रेंड्स सेम आपका जो मदर नेम है वो आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन टेंथ का है, तो टेंथ के देखिए बोर्ड की जो लिस्ट है वो आपको यहाँ पर मिल जाती है। सभी बोर्ड की लिस्ट आपको मिल जाती है। अगर फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको आपका बोर्ड यहाँ पर नहीं मिलता है तो आपको एक ऑप्शन मिलता है अदर्स का, आप यहाँ पर अदर भी सेलेक्ट कर सकते हैं अगर आपका बोर्ड नहीं है तो। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आपका बोर्ड यहाँ पर है तो आप अपने अकॉर्डिंग बोर्ड को भी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, नहीं तो आप सिंपली अदर को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद वेरीफाई का ऑप्शन है, तो सेम आपको यहाँ पर आपका जो बोर्ड है वो आपको वेरीफाई करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर देना है रोल नंबर, तो आपका फ्रेंड्स जो भी रोल नंबर है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं।
इसके बाद आपको फ्रेंड्स आपका जो रोल नंबर है वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, मैं सिर्फ डाटा जो एंटर कर रहा हूँ ये सिर्फ सैंपल के तौर पर है, आपको आपकी जो एक्चुअल जानकारी है वो आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। ये करने के बाद फ्रेंड्स आपको देना है आपका ईयर ऑफ पासिंग, मतलब आपने इसको कब पास किया है, आप यहाँ पर उसे एंटर करेंगे। सेम आपको यहाँ पर आपका ईयर ऑफ पासिंग को यहाँ पर वेरीफाई करना है। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है वो आप दे सकते हैं। अगर मान लीजिए आप डिग्री में अपेयरिंग भी हैं तो भी आप उस कंडीशन में आप यहाँ पर हाईएस्ट क्वालिफिकेशन डिग्री सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको आपका मोबाइल नंबर और मेल आईडी यहाँ पर एंटर करनी है और उस पर एक ओटीपी आती है। तो जैसे फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर किया है तो देखिए मोबाइल पर एक ओटीपी आई है, उस ओटीपी को फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एंटर करना है और उसके बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी ओटीपी को वैलिडेट कर लेना है। ऐसे ही आपको आपकी मेल आईडी एंटर करनी है, उस पर भी आपको एक ओटीपी सेंड करनी है और ओटीपी आने के बाद ही फ्रेंड्स आप इसे सेव एंड नेक्स्ट कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए रजिस्ट्रेशन यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर एंड पासवर्ड आपकी फ्रेंड्स मोबाइल पर और मेल आईडी पर आपको सेंड कर दिया जाएगा। इसके बाद आप यहाँ से कंटिन्यू टैब पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद फ्रेंड्स आपको आपके रजिस्ट्रेशन नंबर एंड पासवर्ड के साथ आपको यहाँ पर लॉगिन करना होगा। पासवर्ड कौन सा, जो कि फ्रेंड्स आपकी मेल आईडी पर और आपके मोबाइल पर आपको मिला है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको देखिए एक न्यू पासवर्ड यहाँ पर जनरेट करना है। इसके लिए फ्रेंड्स आप यहाँ पर न्यू पासवर्ड पर जाएंगे और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपको जैसे अपर केस आप यूज़ कर सकते हैं तो आप अपर केस जैसे ही यूज़ करेंगे वो आपका ग्रीन हो जाएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स आप यहाँ पर स्मॉल लेटर्स यूज़ करेंगे तो वो भी ग्रीन हो जाएगा। नंबर्स आपको यूज़ करने हैं और उसके बाद फ्रेंड्स आप कोई भी स्पेशल कैरेक्टर यहाँ पर ले सकते हैं। अब सैंपल के तौर पर देखिए आपने upper case, lower case, special character, numbers आपको यूज़ करने हैं। ऊपर आपके पास जो ओल्ड पासवर्ड है वो आपको देना है, नीचे आपको उस पासवर्ड को नए पासवर्ड को कंफर्म करना है। कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन आप यहाँ से ले सकते हैं, तो दो क्वेश्चंस आपको कम से कम यहाँ लेने होंगे, उसका आंसर आप दीजिए और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको आपके नए पासवर्ड में लॉगिन करने के बाद सबसे पहले कैटेगरी का ऑप्शन है, तो आप यहाँ से आपकी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे। नेशनलिटी आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है, नेशनलिटी सेलेक्ट कीजिए। कोई भी विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क जैसे कोई कट का निशान, कोई मोल है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं है तो आप यहाँ पर सिंपली नो मार्क की एंट्री कर देंगे। पीएच कैंडिडेट है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। टाइप ऑफ डिसेबिलिटी दे सकते हैं, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट नंबर दे सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे। इसके बाद पूरा एड्रेस आपका यहाँ पर आपको देना है और ये आपका प्रेजेंट एड्रेस होना चाहिए, तो पूरा एड्रेस आप यहाँ पर लिखिए जा लिखिएगा। इसके बाद स्टेट का नाम आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, तो आप यहाँ पर देखिए स्टेट की जो लिस्ट मिलती है उसमें से आपका स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद आपका पिन कोड आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। बेसिक जानकारी है जो कि आपको देनी है। अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप यस कर सकते हैं। इसके बाद आप सेव एंड नेक्स्ट यहाँ से कर देंगे और इसके बाद आपके सामने आएगा डिक्लेरेशन, जिसमें आप I agree करेंगे, प्रीव्यू ओटीआर करेंगे, मतलब अपने ओटीआर को आप यहाँ चेक कर सकते हैं। कोई भी गलती है तो आप उसे सही कर लें। अगर आपको लगता है ओटीआर बिल्कुल सही से फिल किया है तो आप यहाँ से इसे डिक्लेयर कर देंगे। डिक्लेयर करने के बाद आपका देखिए फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा और इसके बाद फ्रेंड्स आप किसी भी फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद अब आपको देखिए फ्रेंड्स लॉगिन करना होगा। तो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर एंड जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया है और जो एक कैप्चा कोड है ये डालकर आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन होने के बाद फ्रेंड्स देखिए जो लाइव एप्लीकेशन है इसमें आपको जूनियर इंजीनियर पोस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसके लिए आप अप्लाई वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर सकते हैं, इंस्ट्रक्शंस को रीड आउट कर सकते हैं और फिल फॉर्म पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ऑप्शन जो आपका आता है वो आएगा क्वालिफिकेशन का। सबसे पहले स्ट्रीम या सब्जेक्ट आपको सेलेक्ट करनी है। आप इसमें से किस सब्जेक्ट के लिए या इस किस स्ट्रीम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, आप उसके बाद उसे यहाँ पर वेरीफाई कर लेंगे। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपकी डिप्लोमा हो सकती है, डिग्री हो सकती है, तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है क्वालिफाइंग डिप्लोमा या डिग्री का। तो डिप्लोमा आपने पास किया है, बीई किया है, बीटेक किया है, जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, स्ट्रीम सेलेक्ट करेंगे। स्टेटस आपका पास आउट है तो पास सेलेक्ट कीजिए, अपीयरिंग है तो आपको जो पासिंग ईयर है उसमें फ्रेंड्स आपको मैक्सिमम 2024 का ऑप्शन मिलेगा। इसके बाद आपका स्टेट या यूटी का जो बोर्ड है, आपका नेम ऑफ the board है, आपका जो भी फ्रेंड्स लास्ट सेमेस्टर रहा है उसका रोल नंबर क्या है या ईयर रहा है उसका रोल नंबर क्या है, और आपका फ्रेंड्स एग्रीगेट परसेंटेज कितना है अभी तक वो आप दे सकते हैं। बाकी ये मैंडेटरी नहीं है परसेंटेज वाला ऑप्शन। इसके बाद फ्रेंड्स आप सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर पास आउट हैं तो आप पास सेलेक्ट करेंगे। पासिंग ईयर क्या है वो आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिल जाता है, पासिंग ईयर आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद स्टेट या यूटी ऑफ बोर्ड आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है आपकी यूनिवर्सिटी का। इसके बाद बोर्ड या यूनिवर्सिटी का जो नाम है वो आपको यहाँ मिल जाता है, जो कि आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आपका जो रोल नंबर है वो आपको देना होगा। मैं सिर्फ सैंपल के तौर पर एंटर कर रहा हूँ, आपका जो भी एक्चुअल डाटा है वो आपको देना होगा। आपका परसेंटेज कितना है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है और इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट आपको कर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, जैसे आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यस कर सकते हैं। Date of joining, date of discharge क्या है वो आपको देना होगा, नहीं तो आप सिंपली नो करेंगे। एज में छूट चाहते हैं तो क्यों चाहते हैं वो कैटेगरी आपको सेलेक्ट करनी होगी, नहीं चाहते हैं तो आप सिंपली नो करेंगे। आपकी इन्फॉर्मेशन को फ्रेंड्स आप डीओपीटी की वेबसाइट पर शो करना चाहते हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो कर सकते हैं, मैंडेटरी नहीं है। इसके बाद आप सेव एंड नेक्स्ट यहाँ से कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आएगा एग्जाम सेंटर प्रेफरेंस। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी सेंटर आप यहाँ पर लेना चाहें, आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए रीजन के ऑप्शन मिल जाते हैं। आपके अकॉर्डिंग जो भी रीजन आप यहाँ पर लेना चाहें वो रीजन आप यहाँ से ले सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है फुली आप किस रीजन से यहाँ पर जो आवेदन है वो आप यहाँ से करना चाहते हैं। तो रीजन आप यहाँ पर आपके अकॉर्डिंग जो है वो सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आता है सेव एंड नेक्स्ट का, आप यहाँ से डाटा को सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आएगा, आप देखिए फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड का। अब यहाँ पर फोटोग्राफ जो है वो फ्रेंड्स अब आपकी लाइव फोटो जो है कैप्चर होती है और इसके नीचे आपको यहाँ पर एक क्यूआर कोड भी दिया गया है, तो आप इस क्यूआर कोड की हेल्प की मदद से भी फ्रेंड्स आप एक जो ऐप है वो डाउनलोड कर सकते हैं। या सिंपली आपको फ्रेंड्स करना क्या है, आपको फ्रेंड्स आपका जो मोबाइल है उसमें फ्रेंड्स जो प्ले स्टोर है उस पर आना होगा। प्ले स्टोर पर आने के बाद फ्रेंड्स माई एसएससी आपको सर्च करना होगा और जो माई एसएससी का जो ये ऐप है इस पर आपको इंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगा।
आप यहाँ से इसे इंस्टॉल कर लेंगे और जब ये इंस्टॉल हो जाएगा इसके बाद फ्रेंड्स आप इसे ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अब आपका जो ये ऐप है ये ओपन हो गया है और जब ये ऐप ओपन हो जाएगा तो जो भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, जो पासवर्ड है, जो ये कैप्चा कोड आपको दिया गया है, ये कैप्चा कोड फिल करके आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपकी जो माई एप्लीकेशन सेक्शन है, यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपको जूनियर इंजीनियर का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पर आपको कैप्चर का ऑप्शन भी मिल जाएगा। अभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो आपको इस माई ऐप में आप जब लॉगिन करेंगे तो आपको वो ऑप्शन शो नहीं करेगा, इसलिए आपको फ्रेंड्स पहले अप्लाई करना होगा, आपके फोटो वाले सेक्शन तक आपको जाना होगा और उसके बाद ही फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो आपकी फ़ोटो है वो आपको अपलोड करनी होगी। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको कैप्चर का ऑप्शन मिलता है, आप कैप्चर पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स फोटो के आपके सैंपल दिए गए हैं, आपको कैमरा का ऑप्शन दिया गया है, आप यहां से कैमरे से फोटो लाइव कैप्चर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स लाइव फोटो कैप्चर करने के बाद अब आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका सिग्नेचर अपलोड करना है, ये भी जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है, ये आपके पास स्क्रीन पहले से होना चाहिए। अपलोड सिग्नेचर पर क्लिक करने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जहाँ पर भी आपका मोबाइल में सेव है आप वहाँ पर इसे इंपोर्ट कर लेंगे और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स प्रीव्यू सेक्शन है, प्रीव्यू सेक्शन को ध्यान से चेक कर लें, किसी भी ऑप्शन में कोई गलती है तो आप उस गलती को सही कर सकते हैं, कोई भी गलती नहीं है तो डायरेक्टली सेव एंड नेक्स्ट आप कर देंगे। आपका फ्रेंड्स डिक्लेरेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा, आप इसे एग्री करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स सबसे पहले आपको यहाँ पर ये कैप्चा कोड देखने को मिलता है, तो आपको यहाँ पर जो भी ये कैप्चा कोड दिया गया है ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पर फिल करना होगा। कैप्चा कोड फिल करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म देखिए यहाँ पर सबमिट हो जाएगा और प्रिंट एप्लीकेशन पर क्लिक करके आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट सेव करके अपने पास रख सकते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पर प्रोसेस बता दी है कैसे आप SSC JE का ऑनलाइन फॉर्म मोबाइल से अप्लाई कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। Thanks for watching.